Hello Everyone, Welcome back to ICSI News इस वीडियो में ICSI के important announcement के बारे में बात करेंगे यह announcement CSET वाले student के लिए अगर आपको November में exam देगा तो आप सभी के लिए बहुत ज़रे announcement है इस announcement को बताने ते बिले आप सभी से request है कि चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया हूँ जो आपको सारी update regular provide करता है announcement को देखने के लिए आपको ICSI के website परना है latest ICSI वाले section पर क्लिक करना है student वाले section पर क्लिक करना है यह announcement है इस पर क्लिक करना है मैं फटा पर से बता देता हूँ ICSI ने अपने दुलाई 2013 के e-bulletin issue कर दी है e-bulletin बहुत important होती है आपके लिए मैं आपको सही बता रहा हूँ आपके लिए सबसे इंपोर्टेंट e-bulletin ही होती है अगर आपको exam clear करना है तो क्योंकि e-bulletin में आपके question होते है paper wise अब कई बार क्या होता है आपको क्या करना है 10 e-bulletin डाउनलूड कर लेना है आराम से पढ़ो और clear कर जाओ अपना exam e-bulletin के साथ साथ आपको study material भी पढ़नी पढ़ेगी खायरी e-bulletin से काम नहीं होगा mock test भी देना पढ़ेगा ये बाकी सारी चीज़े आपको देखनी पढ़ेगी जो exam के लिए important है बाकी e-bulletin सबसे important है उसको आपको जरूर पढ़के जाना है 10 e-bulletin अगर आपने पढ़ लिया आपका काम हो गया डाउनलूड करना है मेरे telegram चैनल से डाउनलूड कर लेना वहाँ पे रखी है अगर आपको वीडियो पसंद आई समझ में ही तो वीडियो को लाइकर के जरूर देना चैनल को भी तक आपने subscribe नहीं किया हूँ तो कर लेना क्योंकि आपको 608 के regarding सारी update ही चैनल देदेगा आपसे हम मिलेगा अगली वीडियो में बाबाई